शिमारू विंटिट्स से सारे अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए कीजिए हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ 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 हु यह हैं इनकी पुरानी हवेली जिस बदनसीब को जी भरके हसना कभी नसीब ना हुआ इनके आते ही नोकर सलामी देने लगे आप से मिलिये इस घर की सबसे उंची चटान जिसने इस जो आला मुखी को जनम दिया है यह हैं इनकी माता जी यह रहा तुम्हारा शेखत अमेरिका और विलाइश से कितना कामियाब बनकर आया है याद है तुम कहा करते थे खिलाओ बच्चों को सोने का निवाला मगर देखो शेर की नजर से आज तक इस घर में तुम्हारा वही वसुल कायम है क्या सच बात कही थी तुमने कि बच्चे हसने से आम बच्चों के तरह छिचोरे और रोने से बुख्दिल बन जाते है और मा विलाइत के बड़े बड़े लॉट्स और बिजनिस मैगनेट्स मेरे बिजनिस स्टाइल को देखकर डंग रह गए और तबकर मुझसे पूछने लगे कि मेरी कामियाबी का राज क्या है मैंने जवाब दिया मा की तालीम खानदान का नाहसने का असूल और पिता जी का आशिरवा पिता जी जब मैं विलाइत पहुचा तो बिजनिस के चांसे जीरो परसंट है लेकिन मैं रोया नहीं उस वक तक लड़ता रहा है जब तक के 100% चांसे मेरे फेवर में नहीं हुए शेखर तेरे आखरी बयान से अपनी तारीफ की बहुत ज़्यादा बू आ रही लेकिन मा अपनी इतनी तारीफ से तुम कहती हो पूरी नहीं ये इतनी से ज़रा ज़्यादा उतनी हो गई ये तारीफ तो फिर मैं अपने कुछ अलफाज वापस लेता हूँ ये थी माँ और बेटे की तीन साल के बाद प्यार भरी मुलाकाद प्यार जो इस बदनसीब माँ को शायद कभी नसीब नहीं हुआ शोहर से उसूल मिले, बच्चे मिले, बड़ा घराना मिला इसने भी बच्चों को सब कुछ दिया मगर प्यार न दे सकी इस घर में खुब्सूरत मैना भी रहती है जो बदकिस्मती से इस लड़के की बहन है ये माँ और भाई से तब्यत में बिलकुल अलग है इसके दिल में जवानी की उमंगे में चल नहीं है ये महबत की दिल फरेब मनदिलों से गुदर रही है महबत जो इनसानका पैदाईशी हक है ये हस्ती भी है और महबत भी करती है मगर चोरी चोरी दरती है कि अगर भाई को मालुम हो गया तो जान की खैरियत नहीं है जिस दिन उन्हीं ये पता चल जाएगा कि मैं कैसे आग्मी से शादी करना चाहती हूँ जो उनके ओफिस में टलर्क है तो बस उस दिन हम दोनों की जान की खर देखे मैं यह मनने से नहीं रगता माला मत देखने में कमजोर जरूर लेकिन दिल पाया है महराना प्रताथ का जिगर पाया है शहजादा सलीम का और गुसा पाया चंगेश खां का यह आगया आगया स्वारे बाद चंगेश का सच मैं भय आगया आगया शॉब पाद्रे पाद्रे हॉ वो भाया, भाया, तुम आदे, कैसे हो भाया? क्या बार थे भाया, तुम बड़े घबराय से लग रहे हो? यहां से हटने क्या आदाई? यहां कोन हसता है, भाया? मेरा ख्याल है, 200 सार पहला जब यह मकान बनाए था, तब यहां कोई हसा हुआ माला! इन सार मेरा नाम भी बुल गए, भाया? क्यों, क्यों? तो तो ना माला नहीं है? माला नहीं था नामस, नामसूंस माला, माला, माला माला, माला मैं तो गोली के लिए तयार था, इस देट के लिए नहीं माला क्या करूँ? तुम्हारा भाई मेरा होने वाला साला भी तो तुम्हारा भाई मेरा भी तुम्हारा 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 भी तु कौन रिटा? आपका सेक्रेटरी सर मैं सेक्रेटर है हम इदर हॉस्पिटल से बोलता है सर हमाना बॉर्फरेंड का एक्सिदेंट हो गया हमको एक दिन की छुट्टी मांगता है नो फोरन आफिस चलियो वरना हमेशा के लिए छुट्टी दे दे जाएगी आफिस बॉर्फरेंड के एक्सिदेंट का इस आफिसे कोई मतलब नहीं रोमांस करना तो नौक रिछोर दो संजी? नो बस, नो शेकर? येस मैनेजर? इससे गलती हो गई है अब माफ करतो नंसेंस बेड आने से जो काम में हर जुआ है उसे कौन पूरा करेगा वह हम दोनों मिलकर पूरा कर देंगे हो, हो, हो! शाम को देर तक बैठकर हम काम खत्म करके जाएगे नो! मैं नहीं जाता कोर भी एक शेकंड देर से हाए या एक शेकंड देर तक काम करे I want discipline! Understand? Discipline! Secretary, मेरी Hong Kong की पाई लाओ Manager, you can go Go Manager देखिए, कैलकटा ओफिस को फोन करके हमारा Singapore का माल भुजवा दिजिए Jee Manager Manager Go Dekho, Shekhar मैंने बच्पन में तुम्हें गोत खिलाया है और तुम हमेशा प्यार से मुझे शाचा जी कहा करते थे अगर अगर अब भी तुम What nonsense! This is my office! तुम ऐसा सो सकते हो लेकिन मैंने इस दफ्तर को हमेशा अपना घर ही समझा है बहतर हो आप इसे मेरा office ही समझे जाए काम कीजे Don't waste my time अब इस साहाब को तो बात तक करने की तमीज नहीं मजबूरी नो होती तो इसके नोगरी कौन करता जब विलाये पे था तब मैनेजर साहब ने रात दिन मिहनत करके इस कमपनी को चलाया अब उनसे भी ऐसी बाते करता है जैसे खा जाएगा Brut आप लोग जानते हैं आज कर हमारी इंड़स्ट्री के हालात में से गुजर रही है Foreign Exchange और दूसरी टेक्निकल मुश्किलात की वज़े से कई कमपनीया बंद हो चुकी है मैंने आप सब को यह इसने बुलाया है ताके आप कमपनी के हालात से बाकित हो सके आप जानते हैं कमपनी का क्या हाल है जी हां खाक जानते हैं कमपनी के हालात को देख तो मैं सपैसले पर पहुंचाओं कि आप सब को तीन महिने का Hello? Yes? Notices लोगरी चलीगी तो मर जाएगी I am busy दो मिनेट के बाद फोन करना हाँ, मैं क्या करा था? आपको मालू मैं कमपनी का क्या हाल है? जी नहीं और कभी नहीं मालू होगा कमपनी के हालात को देख तो मैं सपैसले पर पहुंचाओं कि आप सब को तीन महिने का बोलस मिलना चाहिए Quiet! Quiet! No claps! No claps! No talia! मुझे काम चाहिए I won't work! Get out and get busy What nonsense! What nonsense! पगड़ी कहा है पगड़ी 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 वाश इड़त What the means? I'll kill him कि आप मुझे पापगी सतरपा रखोसी रखो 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 पापगी सतरपा रखो वाश Cहाश Cहाश रखो कवर तो सर्थ पर पगड़ी ज़रूर होनी चाहिए, यहीं तो हम लोगों को खाने हज़र नहीं होता, समझे? माला, अगर मैं आज तुमारी माताजी से कह दू, कि तुम मेरी बीवी हो और मैं तुमारा शौ हूँ, तो क्या हो जाएगी? एक गोली के आवाज है और तुम रंगा भार कि सेर करें हो? इसलिए ना, इना गरीब हूँ काश, मेरे पास आली शान भंगला होता, तौलत सुदी नोकर होते, चाकर होते, तुम मस्कीन अस्वान करें माला, मेरी, माला मेरी, माला जीवन, यह क्या हो रहा है? जी, ब्रिधिंग एक्साइज कर रहा हूँ जरा आपनी अवकाद देखकर ब्रिधिंग एक्साइज किया करो नहीं तो एक दिन बहुत ज़्यादा जीप ब्रिधिंग हो जाएगी हो सकता है कि सांच यी वापस ना सके, समझे? जी कहिए, क्या कहना चाहते है? जी मैं यह कहना चाहता हूँ के माला बिटिया के कदम डगमगाने लगे है जी मेरे मतलब है अभी उसकी उम्र ही क्या है? उम्र का हिसाब इस घर में नहीं रखा जाता पांच साल के बाद बच्चे बुड़े सब बराबर समझे जाते हैं साफ साफ बताईए आप क्या कहना चाहते हैं जी बेटिया के मुच्छे खदम नीची जगह गिरने लगे है वो एक मौजवान से प्यार करने लगी है प्यार? इस घर में? हर कसूर माफ किया जा सकता है मकर ये गुना इस घर में कभी नहीं बखसा जाता कौन है वो? कौन है? लेकिन.. लेकिन क्या होता? नाम बताईए नाम आपके सवर्गवाशी पिता जी ने कुछ उसूल काईम किये थे इस घर में उन उसूलों में से एक उसूल ये भी है बात छिपाओ मत, कह जाओ मगर नाम ननो वरना शिकायश समझी जाएगी आपको नाम बताना ही पड़ेगा इजाज़त थे आपकी तोर दूँ इस घर के उसूल शेकर तुम्हारे पिताजी के काईम के हुए उसूल मेरे जीते जी नहीं तोड़े जासको तो फिर मा ये फैशला क्यों कर होगा इसके जम्मेदारी कहने वाले पर समझी जाती है मैनेजर साहब जी जी हाँ देखिये आप तो वीज दिन के बाद कश्मीर जाही रहे हैं बेहतर होगा के माला बिटिया को भी साथ ले जाए और आप ये ट्रिप जरा जल्दी अरेंज कर लें कितनी जल्दी जी परसों नहें कल कुछ महीने कश्मीर रहकर माला बिटिया इन सब बातों को भूल जाएगी जी बिलकुल भूल जाएगी आपसे एक्स्परनेशन कौन पूछ रहा इस घर में जो बात कही जाए अलफास कम हो और मतलब बहुत जादा तुम लोगों नहीं मुशे बुलाया है मैनेजर साब कल सुबा काश्मीर के लिए प्लेन से दोसीट बुक कर लीजी माला और शेखर जा रहे है कश्मीर जम्मू से 200 मील दूर कश्मीर मैं कश्मीर क्यों जा रही ह। क्या मेरा दिमाग खराब हो गया है सारी दुनियों से लोग कश्मीर जाते हैं क्या सबका दिमाग खरा गए हाँ मगर मेरा तुसूर क्या है तुम्हें बताना होगा ये मेरा जात्ती मामला है भर्वान करे आज के रास सुबह नहों क्या है अलीजू शेकर साब आपका इंतिजार कर रहे हैं क्यों हम लो कश्मीर खुमने चल रहे हैं उनसे कैदो मैं कहीं नहीं जांगे मैम साब कश्मीर वो तारीखी जगह है जिसके लिए शायरों ने क्या खूब कहा है अगर कोई जञनत अजमी पर कश्मीर है कश्मीर है कश्मीर है बस अवस्सुस इस बात का है कि यह जhnत जहनम अगया बरफ में आँड लग जाएगा फूल अपने अपनी जान बचा कर भाग जाएगा और चारों तरफ एक ही आवाज आगी क्या? भागो, शेखर भाय आगे, भागो, शेखर भाय आगे, शेखर भाय आगे! मात्तमीज लड़की, तुम ने धेला क्यों मारा? धेला नहीं, वरफ का गोला था! गोला साही, मारा क्यों? मैं तो बंदल को मारे थी होलती से आपको लग गया, माफी चाहती हूँ माफी चाहती हूँ मालूम होता है माबापने कोई तहजीब नहीं शिखाई तुम्हे गोला तो फिर मुझे किस तरह पड़ा हाँ शायद पचाला गोला धोका खा गया आप भी फुदक पे जा रहे थे बंदर भी फुदक पा जा रहे थे मैं तुम्हे बंदर नदर आता हूँ है अजी आपके मूपे हां कैसे कहूं आप समझेंगे खुशामत कर रहे हैं पत्तमीज लड़की मैं तुम अभी देख अभी देखता हूँ पत्तमीज बंदर कर देखता हूँ आप आप ओओ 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 मैं ओओ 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 कितना मना किया था बंदनों से मत लड़ा कर गाता. काट खाया ना किसी बंदर ने? पिता जी आज तो इन बहुत बड़ा जुगादरी बंदर मिल गया था। जुगादरी बंदर? कश्मीर में कैसे आया? आया नहीं, कहीं से लाया गया है. कितना पैसा लोग वेस्ट करते हैं। जुगादरी बंदर लेकर कश्मीर सायर करने आये। अपने अपने शौक है पिता जी। आज आपने फिर मोई पुराना सूट पहना है। अपने अपने शौक है बेटी। पिता जी, मेरी गुड़िया पड़े बूरी हो गई है। आपने गुड़ा लाने का वादा किया था न। अब तो मैं इस घर में बंदर लाने के फिकर में हूँ। बंदर? कहे के लिए? मेरी ये बंदरिया भी तो बड़ी हो गई है न। पिता जी। पिता चता ऑदी पाने के लेखो सी बंदर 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 बंदर्म आले तो बंदर्म आ जी अज़ायक और लिए inner आ है कर दो दो रखार्ट है चाचाचा मेरे बचपन कहीं जाके छुपना दा चाचाचा मेरे बचपन कहीं जाके छुपना दा ये सपल है अब मुश्क आने को है चुपा चाचाचा मेरे बचपन कहीं जाके छुपना दा मुश्क आ na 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 and शो mitä कहीं जाके छुपन एक के रंचो गए फूल खिलने लगे जिन्दगी पॉले रंग मिलने लगे एक के रंचो गए फूल खिलने लगे जा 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 मेरे बचपन कहीं जा के छुपना दाए ये सब पर है अग हुशक आने को है तूपा जा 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 मेरे बचपन कहीं जा के छुपना दाए एक कशक हर भड़ी दिल में रहने लगी जो के तड़ पांगे एए फिर फी अच्छी लगी एक को शखर भड़ी दिल में रहने लगी जो के तड़ पांगे एए फिर फी अच्छी लगी जा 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 मेरे बचपन कहीं जा के छुपना दाए ये सब पर है अब फुशक आने को है तूपा जा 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 मेरे बचपन कहीं जा के छुपना दाए मेरा जल मेरे बसके बाहर हुआ मुझको लेकर उड़ा आत्मा सुनिया मेरा जल मेरे बसके बाहर हुआ या मुझको लेकर उड़ा आत्मा सुनिया जा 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 मेरे बचपन कहीं जा के छुपना दा ये सबर है अब मुश्किल आने को है दूपा जा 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 मेरे बचपन कहीं जा के छुपना दा जा जा मुझको भी खार जा के वहार है? मैंने सहाब को टेलीफून कर दिया है वो डाक साब को लेकर आते ही होंगे तुम्हें टेलीफून करने किसने कहा था? आपको तबीद बहुत खराब हो ले थी कदे कहीं कि कहा जारे है मेम साब? जार नम्मे ऐसे हद में आप आना चाहिए साब मुझे बहुत नराज होंगे मेम साब कोई बात नहीं एवर्थिंग इस नॉर्मल लेकिन डॉक्टर सहाब ये मेरे दर्ट चू लेहता है? इस जमाने में ऐसा होता है इस व्यूद नेचुरल आपको इस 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 जिए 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 क्या मतलब? मेरा ख्याल है ये आपका पहला बच्चा है क्यों? क्या हुआ? जी कुछ नहीं थोड़ी देर आराम करो मुझे पता बता दो मैं तुम्हारे भाई को यही बुलवा लेता हूँ जिद नहीं करते बेटी थोड़ी देर यहां ठेर जाओ तब यह ठीक हो जाए फिर चली जाना हाँ तुम्हारे भाई का नाम हाँ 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 तुम्हारे यह बादै कर दो बादै कर दो वे तुमने मुझे क्यों बचाया, मर जाने दिया होता है वागी बड़ी घलती हो गई, चलो किसे देखेले मजाग छोड़ो राश, ये बात कब तक छिपे रहेगी, जब तक मेरे दम में दम है नहीं, तुम मेरे घरवालों को नहीं जानती, मेरे भाया मुझे जिन्दा नहीं छोड़ेंगे और मैं तुम्हे मन्ने नहीं दूँगी, का रहते हैं तुम्हारे भाया डल्ले, गेस्ट हाउस गुलमोहर अच्छा, अभी फलत को पड़ा दिलजलों से काम नहीं तुम्हारे भाया को ठीक ना कर दूँ तो राजनाम नहीं कुछ पड़ा चला लिजो, अभी नहीं से खाथ मेरे पीज़ी पीज़ी क्या चकल लगा रहा, नहीं नहीं क्यों क्यों देख रहा, क्यों मुझे बदे, जोज़ो कहां पही वो, कराओ मैं अंदर आ सकती हूँ पंदर? यू, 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 तुम यह क्यों है? आपसे कुछ ऐसी बेतहाशा सी महबत हो गई है कि बार बार आपकी सूरत देखने को दिद तड़क उठता है और आपके हसी, सुभान अल्ला, ना जाने कितनी लड़कियों की जान लेगी है गराब, मैं तो लेग में फेक दूँगा यही अदाएं तो गातिल है, जरब फिर से कहिएगा यही जुमला अली जू, जी सरकार इस पागल लड़की को घर से निकाल दो अली जू, इस पागल को आगरे के पागल खाने भीजवा दो अली जू आ 뉴스 अली जू, इस बेचारे को ये भी नहीं आहिए का इसकी बेहन बेहोश होकर गिर गई ती और मरने वाली थी लेकिन एक लड़की दरस खाकर उसे हस्पिताल ले गई अली जू, इस पागल लड़की से पूछो मेरी बहन कॉनसे हस्पिताल burी हुए अलीजू इनसे कहो के पहले लड़कियों से बात करना सीखे सरकार आखे यह हस्पिताल का वक्त नहीं है तो फिर कर? चार बजे इनसे कहे दो के ठीक चार बजे चिनार बाग में मिले राज कुमारी जी इन सजार फरमाएंगे राज कुमारी थी? आप कहा की राज कुमारी हैं? मैं कहीं की राज कुमारी नहीं, मेरा नाम राज कुमारी सरकार, यह कहीं की राज कुमारी अलीजू! जाब! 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 क्या है? फूल, कितने खुबसूरत फूल मुझे फूल पसंद नहीं आपके लिए नहीं है आपके बीमार बेहन के लिए किसके लिए भी हो मुझे पुरों से नफ रहत है फिर सोच लीजी रसमी दुनिया भी है मौका भी है और दस्तूर भी है नहीं नहीं अच्छा तो मैं आपकी हां का इंतजार करती अच्छा अच्छा चलो नहीं तो हस्पितर को राष्टा बठा दो फूल डाम फूल जी नहीं कुलाब के फूल हाँ फूल लाओ फूल लाओ फूल लाओ माला तुम्हें सिर्फ अपनी जित की वज़े से यहालत बना ली अब उसी दिन मेरा कहा मान लेती तो आज दिन देखना नसीब नहीं होता फूल लो यह फूल लो यह फूल तुम लाए हो बया है तुम्हारे भाईया को फूलों की बड़ी पैच्छान मालूम होती है देखो कितने खुबसूरत फूल चुन-चुन के लाएं तुम्हारे ले बड़ेची फूल है मेरा ख्याल है पिछले जनम में माली जुरूर रहे होंगे नॉमसेंस माला तुम्हे हुआ क्या है कब तक ठीक हो जाओगे तुम भाया ये तो डॉक्टर साहब से पूछना पड़ेगा कहां है डॉक्टर जी हो जब दैने से बाया फिर बाये से बाया उस कमरे में है अब मैं मानती हूँ तुम मेरे भाया को जरूर ठीक करोगे ये तो एक भाया है अंदस्पी हो तो उनको भी ठीक कर दाल लड़के को जिंदगी में एक को ही ठीक करना चाहिए क्यों मोहबत सिर्फ एक से होती है मोहबत और इस पत्थर से तुम चाहो तो इस पत्थर को भी तराश के पैमाने बना सकती है लेकन डॉक्र सेब आपने ये तो बताया नहीं कि और कितना टाइम लगेगा रिकावर होने में काफी कमजोर है एक महिना भी लग सकता है तीन महिना भी लेकन इतने कमजोर ही कैसे हो सकती है जिन्दा रहने के लिए जो सबसी इंपोर्टेंट चीजें है वो तो आप भूली गए सिर्फ दो हसी और खुशी ये लीजे आप आजाव ये पांसो दो लार पर रखी आप मेरी बहन को कोई तकलीफ ना पहुंचे ये इतने रुपय आप क्यों दे रहें मुश्किल से पांसो रुपय का काम है बाकी ये पंदर सो रुपय आप वापस ले जाए मैं दे कर वापस नहीं लिया करता दॉक्टर सहाब प्लीज ओके माला मुझे दॉक्टर में सब कुछ बता दिया है सब कुछ हाँ कहता है थोड़ी कमजोरी है सब्सक्राइब कर यहीं ना दिया चौन भी सिली मैं अपना कीमती वक्ट जाय नहीं कर सकता इसी मामुलियों चिखें लिखकर अच्छा मैं जा रहा हूँ कल सुबह फिर आउंगा इतनी बार आपसे कहा जाए कि चार बशी से पहले नहीं आ सकता माला करें मुझे यई लड़की माख़्ी कहला लगती है सुबह जो और मऊजूद स्टा आटजयो मुझे इस कमपनी बिलकुल पसंद नहीं लेकिन इस न मेरी जान बचाई है तुम्हारी जान बचाई है लेकिन मेरी जान पर उतराई है somos पहलें मैं जारा हूँ कले लड़की यहा मौजूद ना समझी, फिरा हूंगा क्यार बजी के बार मौजूद ना समझी, फिरा जाती है, इतनी बार उड़ाओ फिरा जाती है लेकिन आज आज आप मुझे देखके नराज नहीं हुए, वही हस्मुक चेहरा, वही सीधी साधी बाते ही इस साधगी पे कौन ना मर जाए ऐ खुदा, लटते हैं और हाथ में तलवार भी नहीं Get out Get out Get out जाओं कैसे मेरे पैस दुखते हैं मुझे का मालू, मुझे पूछके आयती क्या इस दुनिया में बाबु जी ना कोई पूछके आया है और ना कोई पूछके जाएगा इडियेट लावे खुदूए पभी नैहीं कभी नहीं कभी ना कोई दूध हुदू अरे का आश मिर के कले हुदू हुदू मैं ब opinions तेना रोठों क भाजू दे पूर ठा गये तो फिर नहिलूँए कभी नहीं कभी नहीं कभी नहें कभी नेखुदू प्रंगत मेरी बहारों में दिल के आग चनारों में प्रंगत मेरी बहारों में है दिल के आग चनारों में कुछ तो हमसे बात करो इन बहके गुलजारों में काश्मिर की करी मैं मुझसे ना रूठाव पाबूजी धूर शगई ता फिर न किलूगी तब नहीं तब नहीं तब नहीं प्यार पे घुस्ता करते हो तेरा घुस्ता हमको प्यारा है यही अना का पातिल है जिसने हमको मारा है काश्मिर की कली हूँ मैं मुझसे ना रूठाव पाबूजी मुर्जा गई तो फिर न किलूगी कभी नहीं कभी नहीं कभी नहीं काश्मिर की कली हूँ मैं मुझसे ना रूठाव पाबूजी मुर्जा गई तो फिर न किलूगी कभी नहीं कभी नहीं कभी नहीं चाड़ा जी ना राजीपाँ चाड़ा इस हमोशीपाँ छोड़ो जी नाराजी को तोड़ो इस खामोशी को आख अजब है शेख जी समझे ना शहजाजी को आख अजब है शेख जी समझे ना शहजाजी को पाश्मिर की तली हुँ मैं मुझसे ना रूचो पाबूजी पूर्छा गई तो फिर न फिलूँगे कभी नहीं कभी नहीं कभी नहीं हर काश मिर के चले हूँ मैं मुझ से ना रूँखा बाबुजे पूर्छा गई तो फिर न फिलूँगे कभी नहीं कभी नहीं कभी नहीं कभी नहीं जयोगाई ! है ! अब घबराने की कोई बात नहीं, दो एक दिन की तकलिफ और है पिता जी सांस में कोई अची तर्कीब नहीं, आप बता सकें नर्का होगा के लड़की मौका देखती है न महल, जो मुझ में आता है वो ही भग देती है सबसे जरूरी काम तो यह है कि उस शेर को तराई में भेज़ दिया जाए शेर नहीं पिता जी मच्छर है एक दम मच्छर, लेकिन क्यों? वो इसलिए कि अब तो माला की हालत छिपाई नहीं जा सकती, आज नहीं तो कल शेखर को मालूम हो ही जाएगा और फिर दॉप्टर सहब भाया की एक आदद बड़ी अजीब है अगर उनी किसी काम से डरा दिया जाए और बुजदीर कहें तो वो हजार काम छोड़कर वो काम जरूर करेंगे आज गौटिट माला गौटिट शेर हो या बक्राव बंदर हो या कववग तो विजुवन ही लेंगे कर नी न कर देंगे बच्चा बेटा बच्चा खुद बच्चा बड़ों को बच्चा और बिड़ा कहते तुझे शरम ने आती है हम संसारी लोगों का कहने का बुरा नहीं माना करते बच्चा क्यों बच्चा मैं तेरे बाप के बढ़ाबार हूं समझे मगर हमारी नजर में तु बिलकुल दूद पीता बच्चा है अवे आठेन को क्यों सुबह सुबह मरने आया है तुझ को जिलाने आये बच्चा तेरी बेहन का मंगल वा बुदवार से टकरा रहा है और वो बहुत बीमार है बच्चा शुपाने की कोशिश मजपार बच्चा नहीं तो तू अंधा हो जाएगा सुमए कैसे मालूम है है शांती रैख बच्चा तेरा मंगलवार भी बुद्वार से टक्रा रहा है एक लड़की है जो तुझे राद दिन तंकिया करती है और याद रख वो तुझे जुका के ही रहेगी ऐसा हागिस नहीं हो सकता क्या तू भगवान से लड़ना चाबा है बच्चा पिर क्या होगा महाराज कुछ नकदी हाथ पर रख उपाय बता दिया जाएगा बच्चा इतना नहीं तुझे स्नवा रुपया शावाश बच्चा हाँ अब सुन तुझे शेशनाग जाना होगा बच्चा और वहां के पुराने मंदिर में पंदरा दिन तक मासा टेक कर पूजा कदमी होगी उसके बाद महाराज तेरा कल्यान हो जाएगा बच्चा मैं अभी जाता हूं महाराज जाता काई इसको प्रनाम कर अब तेरा कलियान हो या बच्चा शेर हो या बकरा, बंदर हो या कव्वा तुम्हें ढूंड ही लेंगे कहीं न कहीं बच्चा, बेटा तेरा तो कलियान हो गया बच्चा बेटा, डॉक्टर साब कहा है महराज, वो तो बड़े होस्पिटल में गए है बड़े होस्पिटल गए है? क्यों बेटा? सुना है, शेशनाग में बहुत बड़ा तुफान आ गया है तीन-चार मौते भी हो गई है यह बगवाल, यह क्या हुआ? राज, सुना तो राज बच्चा, बेटा, रुक्चा बेटा, आगे हत्रा है स्वामी जी, यह आप बोल रहा है यह आपकी आवाज मेरे कानों में भूंच रही है हम हमेशा तेरे ही साथ रहते हैं बच्चा आप मेरे सामने क्यों नहीं आयते हैं स्वामी जी? जब जरूरत होगी तो सामने भी आ जाएंगे बच्चा इस समय तू सिर्फ हमारी आवाज सुन रहा है अभी शेशनाग मत जा बच्चा सोमवार बता रहा है कि एक बहुत बढ़ा तूफान आने वाला है तेरी जान खत्रे में है बच्चा अगर तू जाएगा तो वापस नहीं आ सकता वारं घर लोट जा बच्चा तो तुम हो बच्चा अब तुम्हें जरूर जाओंगा और तुम्हें भी साथ लेकर जाओंगा बच्चा तुम्हें दिखाके रहूंगा कि बत्तमीजी को क्या नसीजा हो सकता मैं इस मजाग की माफी चाती हूँ शीशनाग में सच मुझ बहुत बड़ा तुफान आ गया वहां ना जाईए वहां जान का खत्रा है यहां भी तुम कौन साथ जीने दे रही हो सलब मेरा हाथ तो छोड़िये आप एक शरीफ आदमी समझ सकते मैं आपके साथ अकेली नहीं जा सकती तुम अकेली एक शरीफ आदमी को बरफ के गोले मार सकती हो तुम अकेली उसकी जिन्दगी हराम कर सकती हो और तुम अकेली आप समझने की कोशिश क्यों नहीं करते आपको यह लड़की हूँ मैं मर जाओंगी तो आपको क्या मिलेगा तुम मान लो कि तुम बुजदिल हो हाँ मैं बुजदिल हूँ मेरा बाप बुजदिल और सुना है मेरा दादा भी बुजदिल था अब तुम मान जाएए फ्लीज मैं कभी पर तमीजी नहीं करूंगी घर वापस के लिए नहीं तो हम दोनों मर जाएंगे मैं आपके पाउपड़ती हूँ बढ़ो स्टॉप गिराप गिराप याद रखो असने वालों को कभी कभी रोना भी पड़ता है बच्चा चना बढ़ो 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 रखो बढ़ो बढ़ो उपजबनु हमगा लगान, पखना है, हमारे लुछ वारे लुछिए उनले लिए, ज हमारे प्रेधारा है, ज कर दोचके साथा है, मुछिए तो कैसी जिए ने अजिए भामा मझा जीए, जिए थी तो मुछिए आज़। Good, no fever. चलोट के चाई पियो. पहला बहर जाए. जाए? मुझे चाई नहीं चाईए, मुझे खाना चाईए. बद तमीजी की हद, आनी जुकमबक्त ने खाने के साथ प्रेटर चमते नहीं रखी? आप खाना खाना चाहते हैं या चम्छे और प्लेते हैं फिर वही बद तमीजी, जाना तुवासर खाना नहीं खाऊंगा. मत खाईए, मुझे तो भूख लगी है, मैं खाती हूँ. जा खा, खा. खड़े खड़े नजर क्या लगा रहा हैं आप, भूख लगी है तो खाईए. जों समय तो यह दिन खाना नहीं खाने से मैं मर जाओं आप क्या? जीने की कुझ जाइश कम है, मरने के चांसे बहुत जारा. क्या पराथा है, आलो की भाजी, सुभान आला, अच्छा, हूँ. हाई, मेरा ख्याल है, जान लेंगी ये चीज़ें. क्यों सहाब बहादूर, आप सच मुझ कुछ नहीं खाएंगे? ना. अच्छा, अगर कुछ नहीं खातें, तो ये खरी मिर्च खाकर पानी ही पे लेगे. हे भगवान, ये रईसलों भी खूब बनाये हैं तुमने, भूब के मारे तम निकला जा रहा है, तुमकर खाएंगे तसलीके से. कटी उम्र होटलो में मरे हस्पतार जाकर. तुमाई भाई किसने मागी है? मैं तो गुर्वान से कह रही थी. अच्छा, अब आप आराम फर्माईने. टार ममी ठारीनी, छुमाप्टी आराम पाऊ मम. रहा जालो म variety हैं ठीना हुआएं अभाएंगरर्फे जाम, जा ही रहा है. अः जाम जा एटतुम को है. आपके खंपके 89 घफश्या, स्वाएंगर्वह, जाश्या है. हुआ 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 है पिचारा अरे तेरा लाक लाक शुकर है भद्माद आखिर सुली का सिखाई ही दिया तो ने अब खाने पर और मुझ पर रहम फरमाईए तुफान के तेवर बहुत बुरे हैं ना जाने यहां कब तक मरना होगा पानी पर जोर ज्यादा दीजिए और खाने पर कम नॉंसंस यह नॉंसंस का लफ्स आपने कितने फागों में सीखा है कि अचर किभ तक किद। पर सूना की can जै कि यह कुँंन। कर दो यह सुभा का मंजर भी क्या क्या का हसी है तक क्या है कहीं सुल्फ कहीं खुद वो कहीं है क्या हुआ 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 है क्या हुआ है कर सकती कर दो और देता है पागल हो गये हैं आप डर था कहीं पागल नहों जाओ इस तुफान में आप बाहर गये थे कुछ ऐसे तुफान में घर गया हूँ जिससे निकल नहीं सकता हूँ ये तो मैं भी जानती हूँ तुम कुछ नहीं जानती आप बड़े बहादुर बनते हैं इतना सा तुफान नहीं रोक सकते हैं यही कोशिश कर रहा हूँ क्या कोशिश देखो तुम चली रहा हूँ यहां स कि तूफान किसी की बस की बात नहीं हुआ दुटकी, इस तो फाक से फस गए थे, क्या करते, मल जाते हैं? तम चलिए आ यहां से, बिलकुल बच्चियो, जाए! क्या पढ़ रहे हैं आप? कवीता आप और कवीता, बड़े तूफान की बात है इस दिल में इतने तूफान छुपे होंगे, यह मैं खुद भी नहीं जानता था क्या इस किताब में लिखवा है? जी, एक शेर सुनिए आज वो देखने बैठे हैं मेरे दिल की किताब आज वो देखने बैठे हैं मेरे दिल की किताब एक हिर्फिर के महभबत ही का नाम आता है क्या खूब शेर है जी, एक दूसरी खसल का शेर सुनिए क्या खूब लिखा है सुनाईए इस तुफान से पिलकुल मिलता जुनता कहता है दो तेज हवाओं की बुनियाद है तुफान पर या तुम ना हसी होते या मैं न चबा होता हुसन और इश्क की लाग में अकसर छेर उधर से होती है शमा का शोला चब लहराया उड़के चला परवाना भी कल तक मुझे इसी से नफरत थी इतनी खुबसूरत लड़की से इतनी बहुली इतनी महसूं कल तक मैं इसे जंगली समझती थी और आज मुझे यह क्या हो रहा है क्या इसी का नाम महपत है क्या इतना जालिम आदमी भी प्यार कर सकता है क्या जालिम ने तरपाया उसी जालिम पर प्यार आया प्यार और इस पत्थर से तुम चाहो तो इस पत्थर को तराश कर पैमाना बना सकती हो चाहे तो इन आखों की टपकती हुई मस्ती पक्थर को तराशा हुआ पैमाना बना दे उफ़ो क्या जुलम कर रही है अप क्या पराँखा है अफ़ो आचार मेरे ख्याल में जान लेकर रहेंगे एक दिल यही चीज़े मुझे भी खाने कीजिए तुफान के तेबर बहुत बुरे हैं आप खाने पर कम ज़र दीजिए और पानी पर ज्यादा पानी पीजिए ओ नौंसेंस यह नौंसेंस का लप्स आपने एक ही फाके में सीख लिया मुझे बहुत भूप लग रही है बहुत भूप लग रही है रे रूप देखिए यह रिक्वेस्ट है या ओडर? ओडर यह रिक्वेस्ट है यह रिक्वेस्ट है इसा मालम होता है कि अब यह तुफान हमारी जान ही लेकर जाएगा और मैं अपना यह गुना सारी जिंदगी नहीं भूल सकूंगा कि मेरी वज़े से तुम्हारी चान जा रही है नहीं आपका कोई कुसूर नहीं दोश तो मेरा है नहीं नहीं अच्छा नहीं भगवान तुमने मुझे जिंदगी में सब कोई दिया है सिर्फ एक मोहबत नहीं दी थी अब दे दिया है तो दे के वापस लेना तुम्हारी शान नहीं राज को बचा लो भगवान इस तुफान को रोक लो तुम्हारी सोगल खातों पर सारी जिंदगी तुमसे और कुछ नहीं मागूँगा भगवान और कुछ नहीं मागूँगा याहूू। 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 याहू। याहू। चाहे कोई मुझे जंगली कहे कहने दोजी कहता रहे हम प्यार के धूभानों में किरे हैं हम क्या करे चाहे कोई मुझे जंगली कहे कहने दोजी कहता रहे हम प्यार के दूभानों में किरे हैं हम क्या करे चाहे कोई मुझे जंगली कहे याहू। याहू। मेरे सीने में भी दिल है हैं मेरे भी कुछ अर्मा मुझे पत्थर तो न समझो मैं हूँ आफिर एक इनसां मेरे सीने में भी दिल है हैं मेरे भी कुछ अर्मा मुझे पत्थर तो न समझो मैं हूँ आफिर एक इनसां रहा मेरी वही जिसमे दुनिय चली रहा मेरी वही जिसमे दुनिय चली चाहे कोई मुझे जंगली कहे कहने तो जी कहता रहे हम प्यार के तूफानों में गिरे हैं हम क्या करें चाहे कोई मुझे जंगली कहे एक मुझत से ये दूपा मेरे सीन में थे बेचैन क्या चुपाओं क्या चुपा है जब मिलते हैं नैन से नैन एक मुझत से ये दूपा मेरे सीन में थे बेचैन क्या चुपाओं क्या चुपा है जब मिलते हैं नैन से नैन सबर पेसे करूँ क्यों किसी से दरूँ सबर पेसे करूँ क्यों किसी से दर दरूँ चाहे कोई मुझे जंगली कहे कहने दो जी कहता रहे हम चार के तूपाणों में खिरे हैं हम क्या करें चाहे कोई मुझे जंगली कहे चाहूँ चाहूँ सर्द आहें कह रही है है ये कैसी बला की आग सोते सोते जिन्दगानी घबरा के उची है जाग सर्द आहें कह रही है है ये कैसी बला की आग सोते सोते जिन्दगानी घबरा के उची है जाग मैं यहां से वहां जैसे ये आस्मा मैं यहां से वहां जैसे ये आजमा चाहे कोई मुझे जंग लिका है कहने दो जी कहता रहे हम प्यार के तूपानों में घिरे हैं हम क्या करें चाहे कोई मुझे जंग लिका है कहने दो जी कहता रहे हम प्यार के तूपानों में घिरे हैं हम क्या करें, चाहे कोई मुझे जंगली कहे जाहूू। शेखर, ये वही रास्ते जिते हम आयते? रास्ता वही है, नाम बदल गया आयते नफर्त के रास्ते से और आप पहुंचें प्यार के रास्ते ना जाने क्यों में तब्यट घबरा रही? तिल क्याता है उड़के घर पौद जाओ। कोशिश तो की जारी है तब्यट बहलाने के जी और फिर भी ना बहले, तो क्या समझना चाहिए? समझना चाहिए, महबबत में कभी ऐसी भी आईसी भी पहलाई जाती है, तबियत और घबराती है जब पहलाई जाती है। शेखर वो मंदिर है ना, वो काश्मीर का बड़ा ही मशूर मंदिर है। अच्छा? हाँ, वहाँ जो लोग मांगती हैं उस सब मिल जाता है। हमें जो देना था दे चुका है, अब उसके पास धरा ही क्या है। तुम भगवान के लिए ऐसा कहते हो, कुछ शराब पी है तुमने? आँखों से पिलाने वाले पूछ रहें के शराब पी है तुमने? मीर उन नीमबाज आँखों में सारी मस्ती शराब किसी है। तो मैं अपनी आखे बंद कर लेती है। नाजू की उनके लब की क्या कही है। पंखड़ी एक कुलाब किसी है। मैं सोच भी नी सकती थी कि तुम इतने दिर्जस्पन सांदन सकते है। बनाने वाले की तारीफ करो जिसने पत्थर को तराश कर पैमाना बना दिया। मुझे अब तुमसे डर सा लगने लगा है। डर? मुझसे? जबके मैं इंसान बन गया हूँ। पिता जी कहा करते हैं कि सबसे खतरनाक जानवर इंसान होता है। वाट नॉंसेंस। तुम इतने दिन मेरे साथ हकेली रही तब डर नहीं लगा। जब तुम इंसान थोड़ी थे। खलत फेमियों मत पड़ो। तुम्हारी कसम इंसान में अब भी नहीं है। अच्छा? तुपर क्या हूँ? आशिक? माला, माला तुम अच्छी हो, बहुत अच्छी हो। तुम दोनों कहां गाइब हो गये थे? पहले तुम यह बताओ कि लड़का हुआ कि लड़की? बताओ ना तुम्ही मेरी ख़र। लड़का लड़का? ओओ! माला मिठाइजी होगी तुमाई दर्फ कैसे मिठाइजी? किसका लड़का? वो जब मैं यहां से गई थी ना एक अरब खातुन हस्पतार लाई थी जिनका बच्चा होने वाला था माला कैती थी लड़की होगी और मैं कैती थी लड़का मैं जीत के मेरे ख्याल से मैं जीत के माला आज तुम्हें डबल मिठाइबाटनी चाहिए माला मतलब है कि आज तुम्हें दोनों को जिन्दा देख रही हो माला जरा सोचो अगर दो चार रोज और तुफान ना रुपता तो हम लोग तो तिकाले लग गएते हैं माला भाया यह तुम हस रहा हो माला जिन्दा रहने के लिए सिर्फ तीन चीने जरूरी है माला हसी, खुशी और पूल जैके भाया माला जिन्दागी का सबसे बड़ा तुफान तो देख चुका हूँ अब छोटे मोटे तुफानों से कौन डड़ता है मैं ड़ता हूँ तुम लोगों को शर्म आनी चाहिए बच्चे नहीं हो जमान हो चुके हो कभी यह भी सोता है, लोग सुनेंगे तो क्या कहेंगे अगर मैं यह कहूँ कि यह कि इत्तफाक था डॉक्टर साहब तुम्हारे इत्तफाक कह देने से बात नहीं बनती है साहब जादे और अगर मैं यह कहूँ कि मैं एक शरीफ आदमी हूँ और आपको मुझे पर भरोसा करना चाहिए यह किसी के चेहरे पे लिखा नहीं होता अगर मैं यह कहूँ कि मैं आपकी बेटी से महबत करता हूँ तो मैं तुम्हें खोली मात दूंगा और अगर मैं यह कहूँ कि आपकी बेटी भी मुझसे महपत करती है तो मैं यह कहूँगा कि वो अभी बच्ची समझ भी नहीं सकती क्या चाहती और क्या नहीं चाहती और अगर मैं यह कहूँ कि हम दोनों शारी करना चाहते हैं तो मुझे बंबई जाना पड़ेगा तुमानी माताजी से बात करने माँ जी मैं मतलब है कोई जरूरूरत नहीं वैसे मैं खुद भी बंबई वापस जा रहा हूँ मैं उने सा कुछ समझा दूँगा और आपको तार जेकर बुर्वा दूँगा क्यों जी आपको पसंदाई है हमारी पसंद? ख महें अरी इसमें शेर्मानी की कॉंसी बात है माला माता जी का टेलिग्राम आया क्या निक्ठाए है बाया? ठील वापस वापस बश्वाया तब तो हमें फॉरार वापस जाना चाहिए, कल के सीटे बुख करवा लू मैं हमेशा के लिए तो नहीं जा रहा फिर भी नह जानी क्यों मुझे डल लग रहा है हसने का मतलब मतलब यह के तुम्हें किसी से प्यार हो गया है और जानते हैं जो प्यार किसी से होता है तो दिल की उल्जने और भी बढ़ जाती है शेकर तुम में दिल की हालत महीं समझोगे मुझे दुनिया की सारी खुषियां एक दम से मिल गई इसलिए मैं ड़ती हूं मुझे मेरी किसमत पर भरोसा नहीं मुझे मेरी किसमत पर पूरा भरोसा है मुझे यह खुषियां कोई भी नहीं शीन सकता सच कहते हैं खाओ मेरी कसम तुम्हारे सर की कसम अब हस दो हस दो मिस्टर कल तुम जा रहे हो आज मुझे हसने के लिए कहते हैं इस खुषी के बज में क्या काम है रोने वालोग आओ राज जाने से पहले की चंद घड़ी हम हसी खुषी से गुजार दें आओ दिन सारा गुजारा तो रियंगना अब जाने दे मुझे मोरे सजना मेरे यार शब्बा खेर आसान है जाना मेह फिल से ओ कैसे जाओ के निकल कर दिल से मेरे यार शब्बा खेर मेरे यार शब्बा खेर मेरे यार शब्बा खेर ओ दिल पर दिल थो कहें तेरी राहों को रोक लूँ मैं आई बिरहाँ की रात अब बत लादे क्या करूँ मैं याद आएंगी ये बातें तुम्हारी तड़पे की महबत हमारी मेरे यार शब्बा खेर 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 मेरे यार शब्बा मैं धर्ती तू आसमान मेरी हस्ती पेछा गया तू सीले के सुर्ख बाग में दिल बनके आ गया तू सीले के सुर्ख बाग में दिल बनके आ गया तू अब रहने दे निगाहों में मस्ती फ़का सल मेने खाबं की बस्ती मेरे याँ चपाफ्यर आसान है जाना महफिल से तो कैसे जाओगे निकल कर दिल से मेरे यार शब खेर ये चंचल ये हसीन रात हाई काश आज ना आती हर दिन के बाद रात है एक दिन तो ठहर जाती कोई हम से पिछड के न जाता जीने का मज़ा आ जाता मेरे यार शब खेर मेरे यार शब खेर मेरे यार शब खेर दिन सारा गुजारा तोर यंगना अब चान दे मुझे मोरे सजना मेरे यार शब खेर मेरे यार शब बखेर चाचा जी, मेरी बच्चे का क्या होगा? कहां रहेगा ये? बेटी, अब तो तुम सचमुछ मेरी बेटी बन गई हो जहां मैं रहूंगा, वहां ये बच्चा भी रहेगा आप जब बंबई आए, तो इसे जरूर ले आए ये तो मेरा पहला फर्ज होगा और दूसरा फर्ज होगा, बंबई पहुचकर जल्द से जल्द इस उल्लो को मिला दूं इस उल्लो के बाप के साथ चाचे जी वे टीक शब नहीं आती तुम्हे तीन महेने के अंदर अंदर अपने खांदार के उसल भूल गए कब आये तुम? अभी अभी मा आने का वादा कब था? मैं पोच्ती हूँ आने का वादा कब था? कल का था मा, सिर्फ 24 गंटे तो देर हुई माफ कर दू मा तुम अपने कमरे में जाओ तुम ये कैसे भूल गए कि कल सुबा तुम्हें आमगड जाना था ये देखो राजा साब ने घबरा कर अरजन तार दिया मा ये रिष्टा तुम्हारे पिताजी ताय कर गया है लेकिन मा अगर लड़की पसंद नहीं आई तो वो राज कुमारी है शेकर वो तो ठीक है मा अगर लड़की बदमज़ाज थाबित हुई तो फिर भी वो राज कुमारी है मेरी समद में ये नहीं आता कि तुम 24 गंटे लेट कैसे हो गए मा तुम्हें खबर नहीं कि तुम्हारा बेटा मरते मरते बचा हाँ मा मैं तुफान में घिर गया था और आसा तुफान मैंने जिन्दगी में पहले कभी नहीं देखा मुझे ऐसा महसूस हुआ मा कि अब मैं अपनी मा से कभी नहीं मिल पाऊँगा तुम जानती हो मा मैं हर वक्त दुआ मांगा करता था कि भगवान एक बार मेरी मा को मुझे फिर से दिखा दे क्या तुम्हें दिल को ये खबर नहीं मिली मा जब्कि मैं तुफान में गिरवा तुमको याद करना था सिर्फ तुम्हे सिर्फ तुम्हे, मा शीकर मा शीकर शीकर मा मा में जब तु मिल गी मुझे अब सब कुछ मिल गया देखे तुमने शेकर की बद तमीजी थोड़े दिन काशमीर रहकर आया बिलकुल बद लगया अब वो आम लोगों के तरह हसने लगा है चीचोरे बच्चों के तरह लखने करने लगा है और जब मैं उस पर बिगड़ी तो मा कहकर मुझे लिपड़ दे मुझे उसकी यारकत बिलकुल मुझे एक शिकायत अपनी भी करनी है मुझे उसकी यारकत नामालूम क्यों अच्छी लगी उसका प्यार से मा कहकर लिपटना मुझे बहुत अच्छा लगा लेकिन अब ऐसा नहीं होगा तुम्हारे उसूर और बच्चों के तरफ्टी के लिए मैं अपने दिल की बादे लगा दूँगे शेखर जीवन अब मुझे रहा नहीं जाता आखिर कब तक मा अपने बच्चे से अलग रहेगी मैं आज ही मा से कह दूगी क्या हम दूरी अब एसे गल्ती कभी नहीं करना माला तुम अपनी माता जी को अच्छी तर जानती है कहीं हमारे कलेजे के टुकले के साथ को इन्ने की बदी हो गई तो हम जंदा नहीं रह सकेंगे आखिर कब तक इस हालत में तो कोई भी खामुश नहीं रह सकेंगे लेकिन हमें खामुश रहना चाहिए, अपने लिए नहीं, सिर्फ बच्चे के लिए, वक्त तंचजार करो माला, भागवाने चाहाँ तो सब कुछ ठेक हो जाएगा माला कहां जा रही है? मा, मैं जरा ऐसे ही तुम जरा ऐसे नहीं, वैसे जा रही हो, वरना जूते हात में नहीं, पैर में होते है मा, पैर में जूते काट रहे थे, इसलिए हात में ले लिए जानती हो जूते कप काटते हैं? जब पैर में छोटे हो जाते हैं नहीं, जब पाउं बड़े हो जाते हैं, और गलत रास्ते पर उठने लगते हैं, फिर इस तरह जाने की कोशिश की, तो पाउं काट दिये जाएंगे, जाओ अंदर जाओ नारसी, शरकार, जब तक मेरा हुकम नहों, कोई बाहर ना जाने पाए, जो हुकम हो तरह, जो हुकम है, जो हुकम हुर छॉट नैन तुम्हारे मज़ेदार ओजनाबे आली हमको तुम्हारे मज़ेदार ओजनाबे आली प्यार किया तुम्हारे किया तुम्हारे मज़ेदार ओजनाबे आली हमको तुम से हैं प्यारो जनाबे अलिए आप चाहे कुछ हो निकाहो बिछा गए मेरी जिन्दगी में बाहर बनके आ गए हम है तुम्हारे तलबगार ओ जनाबे अलिए हमको तुम से है प्यार ओ जनाबे अलिए नैन तुम्हारे मज़ेदार ओ जनाबे अलिए हमको तुम से है प्यार ओ जनाबे अलिए नैन तुम्हारे मज़ेदार ओ जनाबे अलिए हमको तुम से है प्यार ओ जनाबे अलिए महराजा पिता ने बढ़ाई दी है और फरमाया है कि बीमार रहता हूँ अब अगर शुब घड़ी देखकर शेखर राजकुमारी को देखने आ जाए तो शादी की मुबारिक रस्म अदा कर दी जाए राजा साम से कह दीजिए शेखर के शादी राजकुमारी से जरूर होगो शेखर के पिता जिने जो वचन दिया था उसका पालन करना हमारा धर्म है लेकिन शेखर एक जरूरी काम से कश्मीर जा रहा है इसलिए पंधरा जनवरी की तारिख मुकरर कर लीजिए 15 जनवरी अगर हो सके तो ये शुब घड़ी इतना आगे बढ़ाने की बजाए कुछ पीछे हटा ली जाए हमारे घड़ाने में कोई भी चीज आगे बढ़ाने के बाद पीछे हटाने का दस्तूर नहीं जो तारिख तै हो गई हो गई क्योंकि हमारे घड़ाने में ये रस्म है कि खाली हात नहीं जाया करते इसलिए महराजा पिता ने शेखर के लिए एक तलवार भेट भेजी है इसे सुकार कीजिए और हमारे घड़ाने के भी ये रस्म है कि तोफ़ा देने वाले को खाली हात नहीं भीजा करते यहार हमारी तरफ से राजकुमारी को पेना दीजी और यह दसदार रुपिया राजकुमारी पर से सत्का करके गरीबों में बांट दीजी जो हो कि हाँ मैं भूर रहा हूँ आपका कितना करदा दिना है जी चालीस हजार ये लीजे और बाकी का शादी के बाद बस चारहजार मारो शाटहजार ये आप भी लीजे और बाकी शादी के बाद ये शादी कम होगी पंदरा जनुरी के बाद याद रखना ये तारीक, अगर पंदरा जन्यूरी के बाद सब करदा अदा नहीं हुआ, तो हमसे बुरा कोई नहीं होगा, अरे चाजू, चाजा करते क्यों हो, आखर मैं भी आमगड का राज कुमार हूँ, तुम्हारा करदा तो चुकाना है, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो ये फिलहाल ये रखिये, ये आप भी लिजिए, ये मिस्टर, मेरी घड़ी तो वापस देते जाओ, ओ ब्रदर, I am really very sorry, ये लो, जी हाँ, ये फिलहाल आप अपना हार रखिये, मुझे फिर ज़रूरत पड़ेगी, और बाकी शादी के बाद, पिता जी, तलवार कितने में विकी, मानता हूँ पिता जी, वो तलवार का आइडिया काट गया, आना जीनियस टच, आखिरा पिता जी किसके है, पिता जी, जो खानदान शादी से पहले 25,000 की भेट दे सकता है, उस खानदान के पास दौलत की क्या इंतहा होगी, पंदरा ज तक क्या करदार बढ़े रहेंगे, फिलहाल माने उन सब का मुबंद कर दिया है, और ये देखो, शेखर की माने तुम्हारे लिए ये हार फिजा है, बहुत खुबसूरत है, शादी के पाद न जाने कितने ऐसे हार होंगी मेरे पास, ज़रा देखो मैं भी, देखे, पंदरा हजार से कमका नहीं होगा, पिता जी, ये हार मेरे पास रहेगा, नहीं, मैं बात हूँ और इस तब मेरा पूरा हक है, और फिर तुमने कुछ माल अपनी जिब में नहीं रख लिया, आप दोनों के पास रहा तो ज़रू बिख जाएगा, और फिर हो चुकी मेरे पादी रुख गई तो हमें जेल की हवा खानी पड़ेगी, पिता जी, सब बंदबस्त हो गया, मैंने शेखर के ठहरने का इंजाम होटल गुलमुहर में किया है, क्या होटल गुलमुहर है, हाँ, वो अपना चज्जू है ना, उसके हमने पचास हजार रुपय देन है, मैंने उसको कह दिया कि अगर ठहरने नहीं दोगे तो पैसे गए, फिर वो माना, आजी उसका बाप भी मानता, मगर वो मोटर का क्या होगा, कल से मैंने एक सेटकें ड्राइवर की नौकरी भी कर ली है, शाबवाज, आखिर बेटे किसके हो, ठेंक यू पिता जी, आप ये सुनकर और भी ज्यादा खुश होंगे कि मैंने अपने तमाम करदारों को पार्टी में बलवा लिया है, और वो अपनी अपनी शानदार पोशाके पहन कर हमारी पार्टी में हाजर होंगे, अच्छा, आप देखते तो जाएए कि महफिल का क्या नंग जमाता हूँ, मुझे तुम से मैंने देखा, सितारे चारों तरफ है छिटके, जमी पे है चांद चौधवी का, तो सहिबान, अब आप इस चौधवी के चांद के ओनर में मिस्सुकू का नाज मुलाहिदा फरमाएंगे, मिस्सुकू कर दो जमाता हूँ, जमाता हूँ, मिस्सुकू कर दो कर दोड़ मिस्सुकू जो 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 झाल झाल आई आई सुकू सुकू आई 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 करू मैं क्या सुकू सुकू खो गया दिल मेरा सुकू सुकू आई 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 करू मैं क्या सुकू सुकू कोई मस्ता ना कहें कोई दीवा ना कहें कोई परवा ना कहें जलने को बेपरार चाहत का मुझे पे असर मैं दुनिया से बेखबर चलता हूँ अपनी डगर मंजिल है मेरी प्यार आयाया करू मैं क्या सुकू सुकू खो गया दिल मेरा सुकू सुकू आयाया करू मैं क्या सुकू सुकू आयाया सुकू सुकू चौंको मत ऐ दोस्तो योही मुझसे मत डरो मेरे भोले प्यार को ना दानी न समझो हाथों में जो हाथ है जीवन भर का साथ है सेधी सची बात है कहानी न समझो आयाया करू मैं क्या सुकू सुकू खो गया दिल मेरा सुकू सुकू आयाया करू मैं क्या सुकू सुकू मेरी आँखों में नशा मेरी बातों में नशा मेरी सांसों में नशा बहता मैं बिन पिये गुड़ते गुड़ते बेवसी सहमी सहमी हर घड़ी बिन चाहत क्या जिन्दगी जीता मैं किस लिये आयाया सुकू सुकू आयाया करू मैं क्या सुकू सुकू ठो गया दिल मेरा सुकू सुकू आयाया करू मैं क्या सुकू सुकू आयायाया करू मैं क्या सुकू सुकू आयायाया करू मैं क्या सुकू सुकू आयायाया करू मैं क्या सुकू सुकू कि अरिख करें बान सुक, सुक पिता जी ये तो कुछ पागल मालूम होता है कुछ खांदानी पागल मालूम होता है पिता जी मैं ऐसे पागल से शादी नहीं करना चाहती बेटी मेरी प्रात्न ये है कि ऐसा कुलोडपती पागल भगवान हर लड़की को दे मैनेजर साथ अब आप जा सकते हैं जी बेटर बैटर पसंदाई राजकुमारी नदर आती है मा राज को सूरज और दिन को चांद नदर आती है आँखे कैसी है क्या कहने मा क्या कहने अंधों को नदर भर कर देख ले तो आँखों में रोशनी पैदा हो जाए राजकुमारी जो ठेरी और लोग कैसे हैं लोग मत कहो मा लोग मत कहो फरिष्टे कहो फरिष्टे राजा माहराजा ऐसे ही हुआ करते हैं उन फरिष्टों को तुम कैसे लगे कहने लगे कि लड़का चेहरे मोरे से तो अच्छा मालूम होता है कड भी अच्छा है रंग भी अच्छा है लेकिन मिलने जुलने से कुछ कुछ क्या कुछ पागल मालूम होता है काबिल मालुम हो दी, मैं तुम्हें 25 सार में नहीं समझ सकी, और वो तुम्हें चन्द घंटों में ही समझ की क्या मतलब, मैं पागल हूँ, मैं पागल हूँ प्यार से कहा होगा, इतना भी नहीं समझता क्या मा, प्यार से कोई 24 घंटे पागल नहीं कहता खाना खाओ तो पागल, बायत करो तो पागल, जानते हो चलते चलते उन लोगोंने क्या कहा? क्या? कहने लगे तुम खानदानी पागल हो. गोली नहीं मार दी तुमने? गोली? मा, बस चलता है तो गोल्ड मेडल देता हुने. मा, काबिल जो ठेरे, कुछ घंटों में मुझे पहचान लिया. खमाश! मा, गुस्ता क्यों करती हो, प्यार से कहा होगा, इतना भी नहीं समझती. ऐसे प्यार से कहने वाले की गर्दर मरोड देनी चाहिए. मैंने चाहा मा, और मैं आगे बड़ा भी. लेकिन मा, राज कुमारी की करतन बहुत खुबसूरत है, बिल्कुल नूर के साचे में ठली हुई. चल्दे, शेकर! मा, मैं उस राज कुमारी का नाम भी सुनने नहीं चाहती हूँ. माला, देखें तुमने राज की बेर कुवी, तार दिया है कि आ रहे हैं, लेकिन कब आ रहे हैं, कैसे आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं, यह रहे हैं यह रिकुल ने लिखा. आहां भाया, क्या कमान के खुश्टाबी सनाई है, जर मुखोले तब, हाँ, अरी घबराती की हूँ, कहीं भी आए, हम तरह को मिलने जरूर आएगी, ओ, मिलने जरूर आएगी, और कहीं माता जी से पहले मिलकर को ऐसी वासी बात कर दी, तो हारा सारा माम लाग तुम यहां ह मम यह पाद से वासी हुआ है, हम इसके खाद से यहां है जरूर मुखेस, फिर मै वन नोव को बला लेती हूँ, और शादी के तारीख पर की की यह देती हूँ, माम मेरा खाल है कि बहतर है कि इस सिल्सले में आप ड़्ुप्तर सादी की राय ले ले, मैं जाता हूं, मेडम, हम अपने बारे में भी आपका आइडवाइस मांगता है I have fallen in love with a girl She is beautiful, very very beautiful like sugar and honey Doctor Yes अब जा सकते है Okay Yes, madam वो लोग यहाँ आय हुआ है मैं तुम्हारी शादी की बात पक्की किये देती है आजकर किश्मी में काफी सहीवी है माफ केज़े, Raja साथ मैं जरा शेकर को टेलीफ़न कर रही है कोई बात नहीं, कोई बात नहीं माला जी तुम राज कुमारी को पोठी के स्पैर कराओ मुझे जरा राजा साथ से जरूरी बात दे करने अच्छा मा, आए राज कुमारी जी मैं जरा घबरा सी गई थी कि शेकर ने ऐसी कौन सी हरकत की जो आप लोगों ने उसे खांदाने पागल सुझा जी नहीं तो, शेर उसने मजाक से कहा होगा ऐसी तो कोई बात नहीं हुई जी, राज कुमारी की तो बहुत तारीफ करता है बच्ची आप ही की है तो फिर बात पक्की समझो राजा साहब जी सोले आने पक्की लेकिन ये आप मुझे राजा साहब क्यों कह रही है आप राज कुमारी के पिता है इसलिए ओ, इस रिष्टे से, शुक्रिया, शुक्रिया आप राजकुमारी को मेरे पाथ छोड़ते जाएं, तो कोई हर्ष तो नहोगा जी कोई हर्ष की बात नहीं, बड़े सौख से रख लीजिए खुबसूरत हूँ, बहुत खुबसूरत हूँ सर जुकाने का क्या मतलब हूँ, मैं जूट कह रही हूँ तुम सचमच खुबसूरत हूँ, बहुत ज्यादा खुबसूरत हूँ जी ये जी का क्या मतलब हूँ, जी हाँ या जी नहीं जी हाँ क्या जी हाँ जी मैं खुबसूरत हूँ, बहुत ज्यादा खुबसूरत हूँ आओ मेरे साथ तुमने आशिरवात दे दिया मेरे दिल को तसली हो गई जरा गौर से देखी कितनी खुबसूरत आखे हैं वहु की खुबसूरती के साथ साथ किसी उचे घराने की छलक भी मौचूद है चर्देव हुए सूरच जैसा रंग कह रहा है जिस घर में भी जाएगी चार चान लगा देगी इसके आते ही मेरा शेखर अच्छा होगी कितनी मुबारक कदम है इसके बहुत तुमने कुछ सुना बेटी जी हाँ मैं जानती हूँ स्वामी आत्मा का संबंध हमेशा रहता है आत्मा कभी नहीं मरती और आत्मा को जिन्दा रखने के लिए जिन्दगी में हसना नहायच जरूरी है ये मैंने मरने के बाद महसूस किया ये तू बोल रहा है मेरे रूप में पिता जी की आत्मा बोल रही है शेकर शरीर कही का जाया जी देखो तुम सिर्फ इसकी वीवी ही नहीं इस घर की बहु बन कर आ रही है और इस घर की बहु बनना बड़े खुशकिसमती की बात समझी जाती नहीं माँ सबसे बड़ी खुशकिसमती की बात पर ये है कि आज मुझे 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 जीती रो कहिए शेखर सहाब की मिजज पुर्सी के लिए हाजर हुआ था लेकिन शेखर सहाब घर पर नहीं है मैंने तो सुना था उनकी तबियत नासास है कुछ अंदाजा है आपको के कहां मिल सकेंगे इस लोक्त मेरा ख्याल है वो राजकुमारी जी से मिलने जोहाले बंगले पर गए होंगे अम आप दो लालि राजकुमारी जी कौन है राजकुमारी जी को आप नहीं जानते उन्हीं के साथ तो साहब की शादी होने मेंदे शुक्रिया शुक्रिया आप डॉक्टर है, समझ सकते हैं, अमना अकेला नहीं रह सकता, मैं रात को सो नहीं सकता, बगर बच्ची के मुझे नेन नहीं आती रॉक्साप पिताजी इनको कुछ स्लीपिंग पिल्स दे दीजे ना आप समझती क्यों नहीं, मैं बच्ची को घर ले जाने के लिए आया हूँ, मैं इसका बात हूँ, यह मेरे बेटा है, लिली, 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 यह मेरे दिली की तुकार है, यह कुदरती बात है कुजरती बात तो ये है सहाफजादे कि आप माता जी से जाकर सारी बाते कह दे जाक साब आप माता जी को नहीं जानते अगर उन्हें बच्चे की भनक मिल गई तो खेरियत नहीं मेरे बच्चे की और अभी आप मुझे भी नहीं जानते ये अब सिर्फ माला की इज़त का नहीं, मेरी महबत और मेरे वचंग का सवाल बन गया है मेरी जान जा सकती है, लेकिन बच्चे पर आच नहीं आ सकती जो हमने सोचा था बिलकुल वही हुआ, शेखर ठोके से शादी कर रहा है घर वाले ये समझते हैं कि लड़की राजकुमारी है, लेकिन दरसल वो एक डॉक्टर की लड़की है दोनों मिलकर मा की आखों में धोल जोंक रहे हैं अब हमें बिलकुल देर नहीं करनी चाहिए पिता जी, हम शाही खांदान से तालुक रखते हैं जो चीज आसानी से नहीं मिल सकती उसे जबरदस्ती हासिल करना जानते हैं तुम ठीक कहती हो बेटी, हमें शेकर की माता जी से फॉरन मिलना चाहिए ताके उनको मालूम हो जाए कि असली राजकुमारी कौन है और नकली कौन नमस्ते जी हुमार्ट Excuse me, one moment आए, आए, तरशीव लाइए, मैं आप लड़े में बठाता हूँ आए, आप लोग कब आए हैं, मैं अभी माताजी जी कहता हूँ कि आप लोग शेखर, आप लग कौन है माँ, ये, ये मेरी माताजी नौस्ते पैचाना नहीं आपने मुझे मैं आमगर का राजा हूँ ये मेरी लड़की है शेखर आमगर आया था एक ने दूसरे को बहुत पसंद किया ये ये राजकुमारी है तो फिर वो लड़की कौन है जे आप लोग बैठिये, मैं भी आया कौन है ये निर्ट मा, राजकुमारी कहां के राजकुमारी मैं पूछती हो कहां के राजकुमारी मा, तुम घबरा नहीं मैं तुम सब कुर समझा दूँगा परसर इंशे ऐसा माला मुझता है आपकी जोगत पहनी मैं कहीं कि राजकुमारी नहीं मेरा नाम राजकुमारी है और तुम्हारे पिता? वो डॉक्टर है शेखर को पहली बार तुम कहा मिली? कश्मीर में जब माला बीमार हुई थी हम तुम माला की बीमारी के परदे में तुम लोगों ने उन्चे उन्चे घराने के खौफ देखने शुरू कर दिये कैसे खौफ? जो गरीब अमीर बनने के लिए देखा करते हैं मा मेरी बात तर सुनो दरसल कसूर मेरा है मा इस गरीब का नहीं ऐसे खरीबों ने नमालम कितने शरीफों के घर तबा कर देए माफ कीजेगा हम खरीब जरूर है लेकिन शरीफों का खूल हमारी लगों में भी है इसलिए तुम्हारे पिता ने तुम्हारा नाम राज कुमारे रग दिया ताके तुम दुनिया बर को धोका दे सको मेरे पिताजी डॉक्टर है लोगों की जान बचाते हैं किसी को धोका नहीं देते और ना किसी को घर बुलाकर जलील करते तुम्हें बहु का आशिरवायत दे दिया मेरे तिल को तसरली हो गई बहु की आँखे कितनी खुबसूरत है और खुबसूरती के साथ साथ किसी उंचे घराने की छलप भी माच छुट है देखो इस घर में तुम सिर्फ इसकी बीवी नहीं सारे खांदान की बहु बन कर आ रही जिस घर में चाहेगी चार चांड लगा देगी चंदरशे है चंदरशे का मर क्या और उसकी राख में से एक नया चंदरशे को पाइदा हुआ जो के पत्थर नहीं इंसान है इंसान वो है जिसकी जिन्दगी के कुछ उसूद हो जो गिरी हुई हरकत है ना करता है इंसान गिर सकता है असूल जुक सकते हैं खानदान तबाह हो सकते हैं लेकिन महबत करने वाले दिल ना जुके हैं ना कभी जुक सकते हैं पूरी बात तो बता आखिर हुआ क्या है शैज कोई गलत फहमी हो गई होगी मैं जाके पूछ लूँ पिता जी अब उस घर आने की कोई बात नहीं होगी और अगर आपने भी वहां कदम रखा तो मैं आपसे जग़ा तर लूँगी वह वह इतना गुस्सा गुस्सा मेरा तु दिल चाहरा एक आपका खून कट डालू मैं हाजर हूँ शौक फरमाइए पिता जी इन से कह जीजिए फौरम दफा हो जाए मैं इनकी सूरत नहीं देखना चाहती पिता जी इन से पूछी मेरा कसूर क्या है माताजी ने मेरी शायदे कही और टायक कर रखी ती इत्तफाक से वो लोग आज घर पे आ गए बताएए मैं क्या करता सस्तो है बिचारा क्या करता बिचारा ऐसे बिचारे को जहर दे रेना चाहिए बुस दिलों की तरह खड़े रहे यह भी मुझे ना निकला कि मुझे से प्यार करते मुझे से शादी करना चाहते अच्छा वै मैं यहां से जाता हूँ अब तुम जानो और यह जाने जब एकाज का सर फूट जाए तो मलमपक्ट्टी करने मुझे भुला लग राज मेरी बात तो राज राज तुम चले जाओ राज मेरी बात तो मैं कहती हूँ चले जाओ राज तुम समझेगे कोशिश करो नहीं जाओगे नहीं जाओगा यह क्या बत्तमी जी राज यह पजपना छोड़ा तुम मेरी मुझे एहसान तेरा हो गा मुझे पर दिल चाहता है वो कहने दो मुझे तुमसे मुहबत हो गई है मुझे पलकों की चाहं में रहने दो एहसान तेरा हो गा मुझे पर दिल चाहता है वो कहने दो मुझे तुमसे मुहबत हो गई है मुझे पल्कों की चाऊं में रहने दो एहसान तिरा होगा मुझे पर तुमने मुझे को हसना सिखाया तुमने मुझे को हसना सिखाया रोने कहोगे रो लेंगे अब रोने कहोगे रो लेंगे आंसु का हमारे गम न करो वो बहते हैं तो बहने दो मुझे तुमसे मुहबत हो गई है मुझे पलकों की चाओं में रहने दो एहसान तिरा होगा मुझे पर चाहे बना दो चाहे मिटा दो मर भी गए तो देंगे दुआई मर भी गए तो देंगे दुआई उड़ उड़ के कहेगी खाक सनम ये दर्द मुहबत सहने दो मुझे तुमसे मुहबत हो गई है मुझे पलकों की चाओं में रहने दो एहसान तिरा होगा मुझे पर दिल चाहता है वो कहने दो मुझे तुमसे मुहबत हो गई है मुझे पलकों की चाओं में रहने दो एहसान तिरा होगा मुझे पर आज समाग जुमे हम चप चले तरो यह जहान जुमे आज मा तुम तुम अभी तक सोई नहीं और शायद अब कभी ना सो सकती है उस मा को नीन कैसे आ सकती है जिसने अपने बेटे को पाल पोसकत इतना बड़ा किया और आज वो ही बेटा यह कह करके चला गया कि वो उसके लिए मर चुका है मा तुम समझती क्यों नहीं? मा तुम समझती क्यों नहीं? मा अस वचन के लिए अपने महबत को कुर्बान नहीं कर सकता मा और उस वचन के खातिर मैं अपने जान दे दूंगी शेकर मा तुम यह नहीं कर सकती मा तो फिर तु इस लड़की से शादी नहीं कर सकता तुझे इसे हमेशा के लिए भूल जाना पड़ेगा मुस्य यह नहोगा मा तुम जिद ना करो अगर तेरी यही जिद है और मेरी जान से जादा तुझे इस लड़की की महबत प्यारी है तो याद रखना शेकर एक तरफ तेरी इस लड़की से शादी हो रही होगी और दूसरी तरफ तेरी मा की लाश इस गर से उठ रही है मा मेरा यह आखरी फैसला है शेकर मा तुम मेरी जिंदगी से सारी खुशियां क्यों छीनना चाहती हो कहो मा तुम ऐसे नहीं करोगी ना बोलो मा तुमने सब यह घुस्से में आकर कह दिया ना बोलो मा शेकर जो कह दिया है वो करकर दिखाऊंगी अच्छा मा अगर तुम्हारा यही फैसला है तो मैं उस लड़की के साथ शादी नहीं करूँ अगर मा तुम्हारे चर्णों की सबन खाकर कहता हूँ सिंदगी में किसी और से भी शादी नहीं करूँ रास्टा कर दो कर दो एहसान तेरा होगा मुझ पर दिल चाहता है वो कहने दो मुझे तुमसे मुख़त हो गई है मुझे पलकों की चाहं में रहने दो एहसान तेरा होगा मुझ पर दिल चाहता है वो कहने दो मुझे तुमसे मुख़त हो गई है मुझे पलकों की चाहं में रहने दो एहसान तेरा होगा मुझ पर चाहे बना दो चाहे विता दो मर भी गए तो देंगे दुआए उड़ उड़ के कहेगी खाक सनम के दर दे मुख़त सहने दो मुझे तुमसे मुख़त हो गई है मुझे पलकों की चाहं में रहने दो एहसान तेरा होगा मुझ पर दिल चाहता है वो कहने दो मुझे तुमसे मुख़त हो गई है मुझे पलकों की चाहं में रहने दो एहसान तेरा होगा मुझ पर दो में रहने दो एहसान तेरा होगा मुझे पलकों की चाहता है दो मुझे दो में रहने पन्दाग दो में रहने दो एहा होगा मुझे क्या हुआ पताजी? मैं शेकर की मादाजी से मिलकर आ रहा हूँ खबरें बहुत खराब है शायद ये शादी काफी हर्से के लिए रुक जाए क्यों पताजी? वजे क्या है? वजे है और मेरे ख्याल में सच है वो कहती है के वो कोशिश कर रही है लेकिन जब तक शेकर के दिल में उस लड़की की महबद है ये शादी नहीं हो सकती लेकिन जब तक तो हम भरबाद हो जाएंगे पताजी करजदार और जादा इंदार नहीं कर सकते रियासत पहुँचते ही हमें हत्करिया लग जाएंगी भाया अगर हम किसी तरह शेकर के दिल में उस लड़की की तरफ से नफरत पैदा कर सके तो ये का मिंटों में हो सकता है क्या कहा नफरत पैदा कर सके जिन अस्ता अच्छी चलो मेरे साथ तुम लोग कहा जा रहे हूँ कुछ अपना भला करने और कुछ लोगों का चलो मैंने शेकर को टेली फोन कर दिया है आओ मेरे साथ देखिए मेरा तो कुछ भला होता नहीं मैं तो सिर्फ आप लोगों की भलाई के लिए कह रहा हूँ लेकिन ये बच्चा मेरी बेटी का हर्गिस नहीं है हम कैसे ये बात मान सकते हैं तो हजूर फिर मुझे मजबूर होके कह देना पड़ेगा के बच्चा किसका है किसका है जिसका है उसका माला का एक शरीफ औरत को बरबार करके आपका क्या फायदा होगा फायदा तो कुछ खास नहीं होगा यही के दो-चार आद्मियों का खुन होते हुए देखने को मिलेगा माताजी आएंगी मारा को मार डालेंगी बच्चे को मार डालेंगी और हो सकते हैं शेकर भी मारा याद रहे यह बच्चा तुम्हारा है और सिर्फ तुम्हारा कहिए सच सच बताईए यह बच्चा किसका है आप क्या समझती राजकुमारी के कहना है कि यह बच्चा इसका है और आप मान गए यह बच्चा इसी मासूम का है यही पूछने के लिए यहां आया है कि कश्मीर से बंबई किस तरह आया और इस बच्चे से आप लोगों किया नाता है नाता तो बहुत कुछ है मगर अफसोस यह है कि जवाब नहीं दे सकता तो आप मानते हैं कि बच्चा आपके बेटी का है जवाब को नहीं दे आप जवाब दे भी नहीं सकते आपको मानना पड़ेगा बड़ा घराना देखकर आप लोगों ने मेरे बेटे को फुसलाने की कोशिक लेकिन मेरे भगवान और मेरे घर के वसुलों ने मेरी रक्षा की वरना वरना ये जलील और गिरी हुई लड़के मेरी बगु बनकर आदे है और हमारा खांदान हमेशा के लिए तबाह हो गया अब भवान की सावगन अब मुझसे खामोश नहीं रहा जाता नहीं पिता जी नहीं मैं इन्हें जवाब दे देती हूँ हाँ ये बच्चा मेरा ही है मुझे पहले ही मालम हो चुका था कि ये बच्चा तुम्हारा ही और अब ये भी पता चल चुका है कि तुम्हें को से चीजियां खीच लाई है वो है दौलत जिसके तुम भूके हो ये रहा एक लाक रुपया यो और अपना मुझ काला कर दो rantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrantrant राज मैं कहे चुकी हूँ, ये बच्चा मेरा ही है नहीं राज, नहीं, तुम जरूर कोई बात चुपाने की कोशिश कर रही हूँ सद बताओ राज, सद बताओ तुझे यकिन क्यों ही आता शेखर मा, एतना यकीन है राज पर मुझे शाद आपना पर भी नहीं होता नहीं मा, ये बच्चा राज कर नहीं हो सकता ये बच्चा मेरा है शेखर मेरे हाथ पर हाथ रख कर कसम ख़ो, बोलो, ये बच्चा तुम्हारा कसम क्यों नहीं खाती, खामोश क्यों हो गई, मैं तब देखती क्यों नहीं, बोलो राज, नहीं राज नहीं, प्यार करने वाले के हाथ में हाथ देकर, जूटी कसम नहीं खाया करते है कहे दो कि ये बच्चा किसका है, लेकिन एक शरीफ के मूँ से दूसरों का भरम निकलेगा भी कैसे मा, ये बच्चा मेरा है क्या, ये बच्चा तेरा है? हाँ, लेकिन जनम दिया है तुमारे उन उसुलों ने जिनमें उन्स, नीज, गरीबी अमेरी और जूटे शानों शौकित के हजारे जहरे लेकिने छिपे हुए इसका मतलब ये हुआ कि तु मोहबब में अंधे बनकर खानदान के माथे पर कलंग का ठीका लगा दे बगेर शादी के इस पाप के निशानी को जनम दे दे जिसे आप पाप की निशानी समझ रही वो पाप की निशानी नहीं है हम दोनों ने छुप कर शादी की थी और आप के धर से आज तक नहीं कह से लेकिन मजबुरन मुझे आज ये कहना पड़ रहा है कि ये बच्चा हमारा है मैं इसका बाप हूँ तुम जूट बोल रहे हैं जी नहीं मैं सच कह रहा हूँ अगर यकीन आए तो देख लिजी ये शादी का सर्टिपिकट तो साल पहले हम लोगों ने शादी की थी मना तूने चुरी छुपी शादी की और वो भी इस गरीव गिरे होई इनसान से। गरीब लोग भी शरीफ होते है मा, उनका भी दिल होता है, कुछ अर्मन होते हैं कुछ अपने होते हैं अगर तम ने इनसान्य को खरीबीं, और अमीरी के तरासे से नातोला होता बादा overlapping, बड़े धुंब से घर में मनाई जाती शहनाईodus बचती माँ, शहनाई बचती और श्याधी की उन शहनाईों मेंगरंूड़ते खानदान की उसरों का दम घुना फाना था खानदान की इज़त मिती में मिलती हूए नज़ा आए माला का ये खुसूर मैं कभी माफ नहीं करसे। कुसूर हो नहीं मा, तुम हो। तुम अरी जिदगी अंध्य बनी रही। तुमने हमेशे अपने खुण की भाइए की, तो ने हमेशे अपने खानदान की गलत असूलों को गीता और हमाइन से भी ज़्यादा पवित्र समझा आज मालूम हो गया होगा मा, कि सही असूल तुम्हारे खानदान में नहीं, इन गरीबों में हैं तो तुम्हारे खानदान की इज़त बचाने के लिए अपनी खुशे को निच्छावर करवा है और उस दलील लग्ती को देखो जानता कि मुझे उसके साथ शादी नहीं करना चाहता है जानता कि मुझे उसकी सुरत भी नफ़त है तुम्हें पैसे की खातर सिर्फ पैसे की खा जिर्फ पैसे की खातर ये लाक रुपया शादी तोने का हर जाना और लाक रुपया और उस्वों के सपने तोने का हर जाना शायद तुम्हारे पास अभी ना हो जेलो पर तकसर कर दो माता जी यार ग्रेट हुआ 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 टेरो! ये हमारे खानदान के उसी एकला पारुआ हुआ हुआ हुआ! हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 हु गहांड़र गमाड़र आप एक बाड़ सेटी फिछ वांड़ इचर पिर डही गपिए एडर आल्राण खर अड़र भ почти हर दो झाल चढ़र प्ष्छूदूँ रच्छू़ रचा जो थाँ प्ष्छूदूदू राज, जाओ, शेखर को बुला लाओ कहना, मैंने बुलाया है लाओ, मुझे तो आहां शेखर, शेखर, क्या हुआ तुम्ही शेखर, जागो ना याहा, याहा जाहे कोई मुझे जंगली कहे कहने तो जी कहता रहे हम प्यार के तू फानों में गिरें है हम क्या करें चाहे कोई मुझे जंगली कहे याहा, याहा ऐसी ही और सदा बहार फिल्में और गाने देखने के लिए आज ही डाउनलोड करें शिमारुमी और सब्सक्राइब करें क्लासिक पैक